मेरा नाम है रुमा गुत्ता और मैं ग्राजुएट कर चुकी हूँ मेरा सवल है कि अगर एक मुस्लिम लड़का और एक हिंदू लड़की साधी करे और अगर ऐसा हो कि ओ मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की के घर में नावाज पड़े और हिंदू लड़की उसके घर में जाकर पूजा भी करे तो ये क्या जायज है या नादद है जएन का अच्छा सवाल है कि अगर एक मुसल्मान लड़का हिंदू लड़की से शादी करता है तो क्या वो मुसल्मान लड़का हिंदू के घर में जाके नमाज पढ़ सकता है और क्या वो लड़की मुसल्मान के घर में पूजा कर सकती कहने सबसे पहले कुछ शरायत है हर चीज़ के आप अगर गाड़ी रखेंगे और गाड़ी का एक पईया रखेंगे साइकल का एक पईया रखेंगे ट्रेक्टर का तो गाड़ी चलेंगी क्या नहीं चलेगी या चारो साइकल कर दो या चारो ट्रेक्टर कर दो इसलिए इनकर के आयत सुर बक्रा की सुरा नूर नमर थो आयत नमर 221 में आज अल्ला ताल फर्माते है कBER आप मुश्रिका से शादी नहीं कर सकते जब तक वो उमान न लाए मतलब जो गेर मुस्लिम है पर शिर कर रही है उससे आप शादी नहीं कर सकते जब तक 他 एमान ना लाए और एक एमान लाने वाली अहरत चाहे कितनी भी बसूरत हो वो एक मुष्रिकाई से बहतर है और आगे आयत कहती है कि लड़कियां मुष्रिक लड़के से शादी नहीं कर सकती जब तक वो इमान ना लाए एक मुमिन आदमी चाहे कितना भी बसूरत हो वो बेतर बनितब़ जो शिर करता है इसकी वज़े ये है कि इसलाम में लिखा है कि अगर आप खुदा के इलावा किसी को और पूछते है किसी और की अबादत करते है ये सबसे बड़ा गुना है सुरा नमबर 4 आयत नमबर 116 में कि अगर चाहे तो कोई भी गुना को माफ कर सकता है लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेंगा अगर एक इनसान मुष्रिक जैसा मर गया तो अगर आप जाला कभी भी उसे माफ नहीं कर सकता क्योंकि मुष्रिक वो शिर्क करता है और ये सबसे बड़ा गुना है क्योंकि हमारा खालिक हमारा मालिक हमारा इशुर हमारा खुदा हमारा भगवान अगर हम उसको गाली देंगे ये सबसे बड़ा गुना है जिसने हमें जिन्दगी दी जिसने ये सारी चीज़े हमें दी दुनिया में अगर हम उसको गाली देंगे उसके इलावा किसी और की अबादत करेंगे ये शिर्क हुआ तो इसी लिए इसलाम में इजाज़त नहीं है कि एक मुस्लिम लड़का या लड़की कोई मुष्रिक लड़का या लड़की से शादी करे यह जहां तक के सवाले का एक आम मुसल्मान हिंदू घर में नमाज पढ़ सकता है अगर उसके सामने कोई मूर्ती नहीं है तो वो नमास कहां भी पढ़ सकता है अगर जगा साफ है हमारे रसुल मुम्हित सी आजवारों में पर्माते कि सारी दुनिया सारी धरती मूमिन के लिए मस्जिद है means भी सारी दुनिया आप कहां भी नमास पढ़ सकते देखना चाहिए कैं साफ है आप नमास पढ़ सकते तो ये आप जाके अगर हिंडू का घर्म हमे जाते हैं और वो इन साफ है कोई मूर्ती आगे नहीं है नमास पढ़ने में कोई हर्थ नहीं है कि आपको शादी करना चाहिए फिर आप नमाद पढ़ सकते शादी करने की दरूरत नहीं है नमाद पढ़ने का है अगर साफ जगा है तो कोई हर ने इसलिए शादी के लिए शर्त है कि दोनों का इमान हो और अगर आप हिंदू मख़भ पढ़ेंगे तो हिंदू मख़भी किताब में भी यह लिखा है जो मैंने पहले पेश किया पहला जो सवाल था भाई सापका और मैंने कहा कि हंदू मखभ में भी यह लिखा है नातस्सिपती मास्ती उस अश्योप, उस भगवान, उस खुदा कोई अकस नहीं कोई मूर्ती नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई पेंटिंग नहीं कोई पोट्रेट नहीं कोई आइडल नहीं कोई स्टैच्ईू नहीं अगर ये मान ले कि कमसकम जो यक्सा है हिंदू और इसलाम के मदभी किताब में कमसकम उसके अपर अमल करे तो अक्सर हमारे मुश्चिलाद दूर हो जाएंगे जो यक्सा नहीं है उसको कर डिसकस कर सकते और अगर आप तेखिक करते है तेखिक करते हिंदू मदभी किताब पढ़ते और इसलाम मदभी किताब पढ़ते दोनुने में लिखा है दोनों में लिखा है खुदा के कोई अख्स नहीं है, दोनों में लिखा है कि खुदा के कोई बुत नहीं है, दोनों में लिखा है कि खुदा के इलावा किसी और की अबादत नहीं करना चाहिए, दोनों में लिखा है कि आखरी पैगंबर मुहम्बस नहीं है, दोनों में लिख कि आप के लिए हराम है मरावा गोश खुन सूर का गोश और वो खाना जिसके उपर अल्ला के इलावा किसी और का नाम लिया गया है आप अगर हिंदू मजभी किताब पढ़ेंगे उसमें भी लिखा है का सूर का गोश खाना हराम है अगर आप टैकी करेंगे काफी एक्सानियत है इसलाम मजभी किताब में लिखा है कुरान में सूर नूर में सूरा नमबर 24 आयत नमबर 30 और 31 के अंदर हिजाब के बारे में आउरत को अलमदलिल्ला हिजाब में होना चाहिए सर से डखा होना चाहिए उसका जिसम सिर्क जो दिख सकता है वो चैरा और हतेली तक के आप अगर हिंदू मजभी किताब पढ़ेंगे रिगवेज रिगवेज बुक नमबर 8 में लिखा है और रिगवेज बुक नमबर 10 में भी लिखा हुआ है कि आउरत को अपने सिर्क के पलों को जालना चाहिए चेहरे पे रिगवेज में भी लिखा है कि जब मर्द को देखे तो नजर नीचे करना चाहिए ये कुरान मजीद में लिखा है सुने नूर सुना नमबर 14 आयद नमबर 331 कि जब भी कोई खातून मर्द को देखती है जो उसका शोहर ये खरीब जिखता नहीं है और जब भी कोई मर्द को आउरत को देखता है और खरीब जिखता है तो उसे नजर नीचे करना चाहिए तो और इसलाम मजब में जो मजबी किताब में लिखा है लेकिन अफसोस की बात है कि मजब के ठीकेदार ये चीज़ का दिकर ही ने करते क्यों इसलिए मैं हवाले देता हूँ मैं कोई आलिब नहीं हूँ मैं कोई पंडित नहीं हूँ मैं अपने आपको तालिब इल्म कहता हूँ लेकिन मैं हमेशे हवाला देता हूँ तो किसी को भी शक है किसी को भी शुभा है ने वही होना चाहिए इसलिए दोनों लोग मुमिन होना जरूरी है खुब दानुस्थ कुष्टिन